नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ का डिजिटल चैनल InKhabar. आज हम बात करें लोकसभा चुनाव 2019 को लेकर, तो वहीं अगर जैसा कि आप सभी को पता होगा कि लोकसभा चुनाव 2019 के जो नतीजे हैं वो केवल चंद घंटों के भीतर ही आप सभी के सामने आने वाले हैं। ये सारी बातें क्लियर हो जाएंगी कि लोकसभा 2019 के जो चुनाव है उसके अंदर कौन सी पार्टी ने फतेह हासिल की है और कौन सी पार्टी मुंह के बल गिरेगी। अब ऐसे में ये भी क्लियर हो जाएगा कि कौन सी पार्टी की सरकार बनेगी या मिलीजुली सरकार बनेगी या किसी पार्टी की अकेले सरकार बनेगी, ये सारी बातें भी तय हो जाएंगी। पर उससे पहले अगर उत्तर प्रदेश की सीट फतेहपुर सीकरी पर एक नज़र डाली जाए तो फतेहपुर सीकरी से राजकुमार चहर जो कि बीजेपी के कैंडिडेट है वो चुनाव लड़ रहे हैं। वहीं राज बब्बर कांग्रेस के जो कैंडिडेट है वो यहाँ से कांग्रेस की सीट पर चुनाव लड़ रहे हैं। तो वहीं बीएसपी बीएसपी की सीट पर श्री भगवान शर्मा यहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं। अब ऐसे में देखना बड़ा दिलचस्प होगा जब बीजेपी, कांग्रेस और बीएसपी आमने सामने है तो इन तीनों में से कौन इस सीट पर आगे निकलता हुआ नजर आएगा, इस रेस में कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है। अगर बात की जाए इस रेस के बारे में तो इस रेस में ये कहा जा सकता है कि जो राज बब्बर हैं वो एक स्टार नेता हैं, वो एक स्टार भी हैं, तो ऐसे में राज बब्बर के जीतने के चांसेस इस सीट से ज़्यादा हैं। पर इसमें कुछ कंफर्म नहीं कहा जा सकता, चुनाव के नतीजे आने पर और नतीजे कुछ और भी हो सकते हैं, कोई और कैंडिडेट भी यहाँ से जीत सकता है। ये कंफर्म नहीं कहा जा सकता कि राज बब्बर ही यहाँ जीतेंगे, पर हाँ ये अनुमान लगाया जा रहा है कि राज बब्बर यहाँ से जीत हासिल कर सकते हैं। खैर चंद घंटों में सारी बातें क्लियर हो जाएंगी कि जो फतेहपुर सीकरी की सीट है यहाँ से कौन जीत दर्ज करता है, बीजेपी, कांग्रेस या बीएसपी। ये तीन पार्टियां मेन जो मुख्य तौर पर यहाँ से आमने सामने है। अब ऐसे में देखना होगा कि इन तीन पार्टियों में से कौन सी पार्टी फतेहपुर सीकरी की सीट पर हाथ मार पाती है, बाजी मार पाती है। जी हाँ, लोकसभा चुनाव 2019 के नतीजों को लेकर पल पल की अपडेट्स के लिए आप बने रहे हमारे चैनल InKhabar पर। हमारे पास जो भी अपडेट आएगी नतीजों को लेकर हम आपको अपडेट करते रहेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल InKhabar पर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।